अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, kitchen queen by Shaista Bagwan channel में आप सबका स्वागत है। आज मैं आई हूँ फिर से एक नए रेसिपी के साथ। आज मैं बना रही हूँ Mastani Chicken, वो भी मेरी स्टाइल में। तो चलिए देखते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाइए, पास वाली बेल आइकन को दबाने से आपको मेरी recipe सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी।
ये देखिए, मैं एक किलो चिकन विथ बोन ली हूँ। दो चम्मच चिली फ्लेक्स, दो चम्मच कूटा हुआ धनिया, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, तीन चम्मच तंदूरी मसाला, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच लहसुन अदरक की पेस्ट, सौ ग्राम दही। अब इसमें हम डालेंगे काली मिर्च पाउडर, चिली फ्लेक्स, स्वाद अनुसार नमक, कूटा हुआ धनिया, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, तंदूरी मसाला। अब इसमें हम डालेंगे दही। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला के लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला, इसे भी हम अच्छी तरह से मिला के लेंगे। अब इसमें डालेंगे लहसुन अदरक की पेस्ट, इसे भी अच्छी तरह से मिला के लेंगे। ये देखिए, चिकन को मसाला अच्छी तरह से लग चुका है। अब मैं इसे ओवरनाइट मैरिनेट के लिए रखूँगी। आप इसे तीन घंटे भी मैरिनेट के लिए रख सकते हो। ये देखिए, मैं चार चम्मच ऑयल ली हूँ। ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम चार मीडियम साइज़ के प्याज डालेंगे। इसे हम अच्छी तरह से मिला के लेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन करना है। ये देखिए, प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें हम चार टमाटर डालेंगे। इसे भी मैं स्लाइस में कट की हूँ। इसे हम अच्छी तरह से मिला के लेंगे। प्याज और टमाटर को हमें अच्छी तरह से पका के लेना है। अब इसे हम ढक के रखेंगे पाँच से सात मिनट तक। अब इसका हम ढक्कन निकालेंगे। ये देखिए, टमाटर सॉफ्ट हुए हैं। ये देखिए, चिकन हमारा मैरिनेट हो चुका है। अब इसमें हम चिकन के पीसेस डालेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिला के लेंगे।
अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इसे अच्छी तरह से मिला के लेंगे। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। अब इसे हम ढक के रखेंगे पंद्रह मिनट तक। फ्लेम हमें मीडियम रखनी है।
Fifteen minutes later.
अब इसका हम ढक्कन निकालेंगे। माशाअल्लाह इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। इसे हम अच्छी तरह से मिला के लेंगे। ये देखिए माशाअल्लाह दिखने में कितना बेहतरीन लग रहा है। इसे हमें पाँच मिनट तक अच्छी तरह से भून के लेना है। इसका जो मॉइस्चर है, ये मॉइस्चर ख़त्म होने तक। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला। इसे अच्छी तरह से मिला के लेंगे। आप इसे जितना अच्छा भूनोगे, इसका फ्लेवर उतना अच्छा आता है। अब इसमें हम कस्तूरी मेथी को रोस्ट करके हाथों से क्रश करके डालेंगे। इसे हम अच्छी तरह से मिला के लेंगे।
Five minutes later.
ये देखिए Mastani Chicken बन चुका है। अब हम फ्लेम बंद करेंगे। ये देखिए गाइस, हमारा Mastani Chicken रेडी हो चुका है। और ये देखिए माशाअल्लाह दिखने में कितना बेहतरीन लग रहा है।
ये खाने में बहुत ही अमेजिंग लगता है। आपको आज की recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आपको आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलो चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। फिर मिलूँगी एक नए recipe के साथ। चलो अल्लाह हाफिज़।